हाई प्रेंट्स आप इस वीडियो में देख सेकते हैं मेरे पास दो टपाड़ा कंपनी का वायर कटर है और एक का साइज बरा है एक का साइज छोटा है जो बरा साइज का है उसका मोडल नमर है डबलो एस जीरो फाइज दोनों वायर कटर है आज मैं इसके बारे में होंगा यहां पर देख सकते हूं यहां पे यहां इससे फरेपसाने वाला यहां पर के स्ट में लगा हुआ नहीं करना होँआ है और को लिए द्रहों kangard करता है ओ यह छोटा है छोटा है ऑप कर आदेखते हैं और यह में कवायर ईसम कट कर देखते एंज धूचत टो यह बहुत हीजली कट कर दिया और इसे कट करने के बादा हम इसके सिर्फ वायर को च्हेलेगे यानिकी ऊपर के puedas निकालेंगे यो एक लेंगे यह दोनों दोनों का मुझें गोर्व Yer von कुण से wire cutter से वाय कटर से कर सकते हैं इसे करने में ठौशा टायम लग ठायर को यूज करके देखते हैं यह जो बड़ा वाला प्लायर है इससे बहुती इजली कट रहा है छोटा से भी बहुती इजली कट रहा था और यह धाय में का वायर था है और इसे हम छिलते हैं तो बड़ा वाला जो कटर है उससे थोड़ा सा इजली इसका इंसुलेशन निकलता है बड़ा वायर कटर से चलिए हम इस वायर को हटाते हैं धायम के वायर को अब हम चार में के वायर को लेते हैं इसे हम कटते हैं फिर से हम छोटे वाले वायर कटर को जूज करते हैं छोटा वाला वायर कटर से यह कट रहा है लेकिन एक बार में फसरा है फिर दुबारा जब हम काटते हैं दो कावोरा रह लेकिन कट रहा है लेकिन थोड़ा सा forensा लग रहा है आप हम से छिलते हैं जब इसकी इंसले सन हटाते हैं तामें 2 से तीन बार रोड को रॉंड करके इसके इंसलेस्ट को कट करना पड़ता है उसके बाद यह निकलता है अब बड़ा वाला के यूज कर रहे हैं बड़ा वाला से जब हम इसे कटते हैं यह इजली कट रहा है और और इसे छिल्ले में यह बहुती आसानी हो रहा है यह आप आसानी से इसे निकाल सकते हो यानि कि बड़ा वाला जो वायर कटर है है लेकिन इसे कट करने में टाइम लगेगा देख सकते हो इसे हम लगभग चार पाँच वार अभी तक कट कर चुके हैं लेकिन यह अभी तक पुड़ा कट नहीं हुआ है लेकिन यह कट हो रहा है और टापाड़ कमपणी के बारे तो जानते होंगे यह बहुत ही अच्छा लेलो वह बहुत ही अच्छा क्वालिटी का होता है चलिए इसका इंसुलेशन हटाते हैं अनली इसुलेशन हटाने के लिए इसे हमें वायर को दू-तीन बार रौंड करके इसे चाड़ तॉप से पहले कट कर लेंगे उसे बाद इसे निकालेंगे तो इसे थुरा सा दिकत हो र रहा है और यह असानी से हो रहा है इसे भी कट करने में दो-तीन बार लगा लेकिन उससे अच्छा से और जल्दी हुआ फिर आप में इसके इंसुलेशन को हटाने में भी यह थोड़ा सा जल्दी हो गया यानिकि आप यदि मोटा वायर का इंसुलेशन हटाते हो या फिर कट करते हो तो आपको बरावला वायर कटर लेना चाहिए जिसा कि मैं आपको इस वायर कटर के बारें सारा चीज में आपको बता दिया हूं चलिए आप इस वायर कटर से पतला वायर को कट करके देखते हैं कि पतला जो वायर कटर रहेगा उसके लिए कौन सा बेस्ट रहेगा बरावला या फिर छोटा वाला यूँज करते हैं इसे यूज का रहा है यह अफिशा कि आप देख रहा है है बावला का यूज करते हैं यशा कि आप देख रहे हो और बहुत रहा तो आपको ये वीडियो को पूर देखने के लिए धन्यवाद